फाइनली iQOO ने अपना एक और नया smartphone iQOO Z9x 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ Realme का पॉपुलर स्मार्टफोन Realme का C65 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में टू थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। क्योंकि एक तरफ iQOO के Z9x 5G में Qualcomm Snapdragon six Gen one का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ Realme का C65 पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें MediaTek का Dimensity six three double zero का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर अंततः स्कोर की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के C65 का जो अंततः स्कोर निकल के आता है four lakhs fifty three thousand निकल के आता है, वही दूसरी दूसरी तरफ iQOO के Z9x 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है वो five lakhs fifty seven thousand निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के GFX score यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ iQOO के Z9x 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ Realme के C65 का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकल के आता है। स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के C65 में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की एच डी प्लस पाँच वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ iQOO के Z9x 5G में सिक्स पॉइंट सेवन टू इंच की बिग साइज की फुल एच डी प्लस पाँच वाली I P S display देखने को मिल जाती है। और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को iQOO के Z9x 5G में बेटर क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के C65 के बैक में सिंगल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है। वही दूसरी तरफ iQOO के Z9x 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं, 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। इन दोनों स्मार्टफोन को जो रियल लाइफ की पिक्चर क्वालिटी निकल के आती है उसमें तो इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो एक तरफ Realme के C65 में भी 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ iQOO के Z9x 5G में भी 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि कैमरा वाइज अगर देखा जाए तो ये दोनों स्मार्टफोन बिल्कुल एक जैसे। वही एक तरफ Realme के C65 में डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जबकि iQOO के Z9x 5G में डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। वही एक तरफ Realme के C65 में I P fifty four की रेटिंग देखने को मिल जाती है, वही दूसरी तरफ iQOO के Z9x 5G में I P sixty four की रेटिंग देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन का अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड के मामले में भी काफी बेस्ट हो जाता है iQOO का Z9x X five G six thousand M H की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, फोर्टी फोर वाट के फ्लैश चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के C65 में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, सिर्फ 15 वाट के ही फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी अपने लिए परफेक्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग टू थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा खर्च करके iQOO के Z9x 5G को ही बाई करें।